नमस्कार, Engineering, Job Information में आप सभी का स्वागत है आज के वीडियो में Civil, Electrical and Electronics के लिए good news है कि Airport Authority of India की तरफ से Civil, Electrical and Electronics के लिए vacancy आचुकी है तो इस वीडियो में इस जोब से related फुल इन्फोमेशन आप से सेयर करेंगे चलिए वीडियो श्टार्ट करते हैं वीडियो इस्टार्ट करने से पहले आप सभी से छोटी से रिक्वेस्ट है यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर वैल आइकन प्रेस कर लीजे जिससे आगे आने वाली अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे हैं सबसे पहले नेम आप पोश्ट की बात करें तो आप देख सकते हैं कि Executive Engineer Civil, Executive Engineer Electrical and Executive Engineer Electronics के लिए यहाँ पर चौब आ चुकी है कौणिफिकेसन की बात करें यदि आप सिविल इंजीनियर हैं तो सिविल इंजीनिरिंग में आपका BE या फिर WTEC होना चाहिए यानि कि Bachelor degree होनी चाहिए और इसके साथ साथ यदि आप Electrical Engineer है तो आपकी Bachelor degree होनी चाहिए यानि कि BE या फिर WTEC होना चाहिए इसी तरह से electronics engineering में आपका BE या फिर B.T.E. होना चाहिए ठीक है इसके साथ साथ civil या फिर electrical या फिर electronics आप जिस ब्रांच से हैं उस ब्रांच में आपका BE या फिर B.T.E. में 60% से कम नहीं होना चाहिए यह यह आप चाहिए 60% है तो आप इस job को apply नहीं कर सकते हैं इस ब्रांच से हो आपकी maximum age 27 year होना चाहिए यदि आपकी age 27 year से जादा है तो आप इस job को apply नहीं कर सकते हैं इसके साथ साथ ST, SC, OBC को छूट मिलती है ST, SC को 5 year की छूट है और OBC को 3 year की छूट है इस job को apply करने के लिए salary की बात करें तो civil, electrical या फिर electronics तीनों post के लिए जो salary है वो सेम है आपकी salary 40,000 starting होगी और इसके साथ साथ 3% के rate से पर year आपकी salary increase करेगी यदि आपको यह job मिल जाती है start date की बात करें तो 38, 2020 यानि कि 3 August यह form फिलप होना start हो चुका है और इसके साथ साथ last date की बात करें 29, 2020 को इस form को फिलप करने की last date है और इसके साथ साथ यहाँ पे एक criteria और दिया गया है कि आपका 2019 get qualify होना चीए तो यदि आपका get qualify नहीं है तो आप इस job को apply नहीं कर सकते हैं ठीक है नमबर आप post की बात करें तो civil executive engineer के लिए 15 post है और electrical executive engineer के लिए 15 post है यानि कि civil और electrical के लिए 15 post है और इसके साथ साथ electronics engineer की बात करें तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा post है आप देख सकते हैं कि electronics engineers के लिए 158 post है और इसके साथ साथ physical test भी होगा आप देख सकते हैं कि physical test के लिए eligibility क्या-क्या दी गई है अब बात करते हैं कि आप इस job को कैसे apply करोगे Airport Authority of India की website से जा कि आप इस job को apply कर सकते हो और इसके अलावा description में link दे दिया गया है आप वहाँ से जाके direct इस job को apply कर सकते हो सो job बहुत ही अच्छी है अगर यह job आपको मिल जाती है तो आपकी life पूरी तरह से set हो जाएगी यदि आप इस job के eligible हैं तो इस job को जरूर से जरूर apply करें अभी के लिए बस इतना ही अपना ख्याल लखिए अपने मम्मी पापा का अपने से भी ज़्यादा ख्याल लखिए इसी भाव के साथ आपसे बेदा लेते हैं धन्यवाद